Hello friends, welcome to auto advice by jb. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Maruti Suzuki S Presso V X I में म्यूजिक सिस्टम में ब्लूटूथ कनेक्ट कैसे किया जाता है। सबसे पहले हम गाड़ी का इग्निशन ऑन कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑन कर लिया है। यहाँ पर आपको नो ऑडियो दिखाई दे रहा है। सबसे पहले हमें मेन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप मेन्यू पर क्लिक करेंगे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, साउंड सेटिंग, ब्लूटूथ सेटिंग और सिस्टम सेटिंग। तो आपको ट्यूल एफ ए डी की मदद से इसको सेकंड पोजीशन पर क्लिक करना है और यहाँ पर प्रेस करना है। इसके बाद फिर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, तो इसमें आपको सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको नेम एंड पास की का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आपने नेम एंड पास की पर क्लिक किया, यहाँ पर पेयरिंग नेम मारुति सुजुकी लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आप आपके मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन कर लीजिए। मैं अपने मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन कर लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मारुति सुजुकी का सिंबल दिखाई दे रहा है, आप इस पर क्लिक कीजिए। ये मैंने इस पर क्लिक कर दिया है। यहाँ पर आपको पेयरिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पर इसको क्लिक कीजिए। ये मैंने पेयर पर क्लिक कर दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, आपका मोबाइल ब्लूटूथ से कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर ट्रांसफ़र डेटा हो रहा है। ये देखिए ब्लूटूथ का सिंबल, आपके मोबाइल में कितना बैटरी है और कितना टावर है, सारी चीज़ें यहाँ पर शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आप इसको मोड चेंज कीजिए। ये एफएम मोड, ये एएम मोड और ये ब्लूटूथ मोड। अब आपके मोबाइल में जो भी आपको गाने सुनना है वो आप प्ले कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम अपने मोबाइल को ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहीं से आपको कॉल रिसीव एंड कट का ऑप्शन भी यहीं पर मिलता है। इसी इंफोटेनमेंट सिस्टम में आपको यूएसबी कनेक्ट और ऑक्स का भी ऑप्शन मिलता है। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया कि कितने आसान तरीके से हम अपने मोबाइल को आपकी गाड़ी के ब्लूटूथ से कनेक्ट करके गाने सुन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए ला सकूँ। Thank you, thank you so much.